तो बुर्णिंग आज हम एक दम नया टॉपिक स्टार्ट करने वाले यूनिक टॉपिक नेम इज मशीनिग तो मशीनिग को हम बोलते हैं मैटल कटिंग भी बोल जाया था मशीनिंग को अब मशीनिंग होती क्या है कि अभी तक हम लोग कर रहे थे वाट इस वेल्दिंग वेल्दिंग दिया बिसकॉस इं डिटेल डिया तॉसमें चास्टिंग से प्रकेश कि अलावा इसके अलावा इसके बहुत सारे प्रोसेस होते हैं वो अलग है वह आपको अलग किसी वर सब्जेक्ट में पढ़ेंगे लेकिन कास्टिंग से जो भी इंपोर्टन देशें करेंगे तो उसमें जो छीजा की वह दe क्रश्थ चीज है लो खोर चीज जो आनके शैल मोल्डिंग किया होता यह सारी चीज है प्रहुट्ण इसमें आपको के बले इतना ही पढ़ना था और वेल्डिंग भी हम लोग डिसक्स कर चुक है वेल्डिंग में बहुत सारे चीज़ ने इस्टार्ट करने वाले हैं ठीक है टो तो में लिए उपर नाम उता है मेटल कुण घट करते हैं मशीन अव मैटल कटिंग क्या होता है अब होता है प्लोग बेक्रिट मशिन देखियो अगर नहीं देखिये देखी तो वी वक्षप में देखिए आप लोगोंने लेज मशीन कि खराद की मशीन हिंडी में बोलते हैं इसको कि जहां भी कटेंग ऑपरेशन हो रहा है जहां भी कटेंग आप आप ड्लाइशन को आप ड्लाइश खुंड कर रहे हो मशीनिंग में से इसलिए इसख नेगेटिव यूप नने प्रोसेश तो यह जो मशीनिंग है वो आपका नेगेटिव प्रॉसस में आता है क्योंकि इसमें आप मट्रेल को रिमूव करते हो अभी मैं एक सिंपल डाइगरम आपको लोगों को बता देता हूं जैसे माल लिए हमारे पास इनिशियली क्या जो मैं लिख रहा हूं वह आपको दिख रहा है जो मैं लिख रहा हूं आपको दिख रहा है अधि बोलिए ना यह माल लिए आपके पास वक्ष्पीस नहीं ता मतलब थोड़ी सी उपर आप बोल सकते हो लाइनिंग ती इसमें उपर रफनेस थी उपर ठीक है तो आपने क्या किया आप एक कटिंग तूल लेकर के आए इस तरीके से सामने से अगर आप कटिंग तूल लेकर के आए और जैसे आपने कटिंग तूल को इदर फॉर्स लगाया तो फॉर्स लगाने के विए से क्या होगा आपको यह को डाया मैं बता देता हूं बना देता हूं कोच ऐसा होगा कोच ऐसा होगा कोच ऐसा तरीके से सरफेस जन्रेट हो जाएगी ही कुछ दगर यह कटिंग टूल ठा इसकाति पर आपने फोर्स लगाया इस तरीक सोथ लगा तो कि अधर यह गवाल गवार। दो खॉणद हों तरहता है यह वाल प्झीस आ चाहिता है जिसमें कर दोता ही ब्लक्ष को यह वाली लि alan आप मुनपना बना चाहते हो कुछ करना चाहते हो तो क्या होगा कि इस तरीके सा रिमूब हो जाएंगा ये जो एक्सट्रा सर्फेस है नान कि यह आपका फइनल कि टूल है और यह जो आपको दिख रहा है जो को यह बोलते हैं है cuzjap 逞शब दियिक्स ऐखलें प्रॉम् presses डrä को सब्सक्राइबिस को शेंद वीं सब्सक्राइब खल कॉया चैंड माघ्याइब कुद्ध को स्टेप्लाइब हम एग फ्ल सब्सक्राइब द्रफ खलंगध अब Extra करते हैं म AH माशीनिंग में जैसे हमादे पास कोई रोट पीस था मतलब हमें उस पर कुछ काम करना है काम क्या करना हुआ हाएं कैसे हमें से सब्सक्राइब कर लगा हुआ है मत्रिय। हो हटा ह prix जो आपका वर्क पीस है उस एक्स्ट्रा मेंट्रियल को करते हैं किस वड़क ट्रक ट्रक टे हैं वर्किन क्या क्यों कि वर्क बढुँब करते हैं किऽ की वर्म पर थे है चिप्स की फॉर्म में रोल आप यह जो प्रासेस होता उसको को मुलते हैं मशिनिग चिप्स डिक्ष्ट की फॉर्म में रूमूफ करते है ठीक है तो अधिश्टी अधिश्ट अधिश्टीट मशीनिंग इस अधिश्ट से हम्हारे पास वशची से तो आपने तो आपने तो आपने कटिंग तूल को जैसे इसको पॉंटेक्ट में लेक्ट लगाएंगे तो जिससे क्या होगा यह वाली जो लेयर है उपर वाली वह जाईगी और चिप्स की फॉर्म में रिमूव हो जाएगी ब吏क है नियुक ठीक है चलिए इसे छोड़ियों एक आरे ग्जामपल देता हूँ जैसे बचपन में लोग गुलि मैं तो खेल आता आप लोग बताई है अब बनाते थे के नहीं बनाते थे नहीं को साइड से चीलते थे क्या तो वुट ऊट वाट वाट वस बैड आपके वाश्य यह थी एक लगडी आपने क्या कि इसको बनाना स्टार्ट गया तो यहां से इदर से बीज़ाइना इस्टार्ट के और इदर से भी इदर तो क्या आता यह जो शेप कुछ इस तरही के सबन जा दी कि नहीं तरह लगड़ी कि बनवादे थे प्सक्राइब मेले जाबन विए हां तो कुछ ऐसी शेप बन जाती थी माशिनिंग आपरेशन के वसी चाहएं छिलने वाला उसके बाद हमने मैटल को कि यह वर्क पीस था, इसमें मैटल को रोमूव किया था कि का से नहीं चुल रहा था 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 थोले थोले चीप से निकली भेला थाए निकली थी इसमासे है लेख जबड़े लेकली कि छोटे भेला की जबड़ा निफंगा थी वोग हो चीपस थी विस्ति are जैसे युझली बन जाती थी वहंतली शाइ doc except पर जाती थी तो यह मशीनिंगी तो है यही तो मशीदिंग है तो वह शुचल मशीनिंग क्या है असे इज अ ऐपरेशन वशीनि मशीनिग इन मैं अ एक्टा मेट्रील फॉम्द वर्क पीस किसी की फॉर्म से तो कटिंग टूल की मदद से देखो आपको सुन लो आपको यह डायगराम बनाना पड़ेगा इसमें यह वाला राइट वाला राइगराम ठीक है एक तो लेफ्ट वाला बना लेना बीफोर कटिंग और यह आफ्टर वाला कटिंग तो आपको नाम लिखना है यह आपका कटिंग टूल है यह वर्क पीस है और यह रफनेस है इस वाले में क्या करेंगे आपका वर्क पीस है यह आपकी चिप है यह आपका कटिंग टूल है यह डायगराम आपको बनाना पड़ेगा मशीनिंग अगर तो ठीक है यह वाले डाइगराम बना देना है मशीनिंग में चलिए मशीनिंग समझ में आगा है क्या है तो देखो पहला पॉइंट है कोई दिखर नहीं में बता दिया आपको चाहे एक्जा में मेटल कटिंग पूछा जा या मशीनिंग पूछा आपको समझ जाना कि दौनों का मतलब क्या होता ठीक है दूसरा पॉइंट में लेखा इट इस नेगेटिव मैनुफेक्टरिंग प्रॉसेस इसमें क्या करते हैं वी मर्ण्मcribe मेर्ण और टक्र को सब्सक्राइब मैं फट्रा सूरा मैं करते हैं किसकी पॉर्म ऑफ में जीए एक चििपज चिस की फॉर्म में रमूफ करते हैं किसकी कि आप सकता है तो इस नृत्हों सकता है और हटा देना और ट्हरेंगा जिए मिल्टी ओक और तो एक भिल्ग सकते हो और ओप्टेन ओभी थी यृञagn सकते हो दसके हो अधित निलख सकते हो सबस्द ठक्राइफ ऑप सकते हो थी यह किया अब टायिं यह हैरहल हो दशाली तो अजूक तपनर द नहीं हो घचासिРЕ ED D E S I are E समझ में आगे हैं मैटल कटिंग टाया मशिनिंग यह निए पिछ पहला पॉइंट आपके इस अजार्ण प्रॉइंट प्रॉइस उसमें रिपति एस रिप्रॉइस नेगे इसार्ण रिप्ट्रीट इंवाल प्रॉसस इन विच विच वी रिमूव धिए एक्स्ट्रा मेटेरियल फ्रॉम दा वर्क पीस इन दा फॉर्म आफ चिप्स बाइ यूजिंग एक कटिंग टूल कटिंग टूल को सकता है मल्टि पॉइंट हो सकता है ब्रेकट क्लोज तू गैट दा डिजायड शेप डिजायड शेप अप्टेन करने के लिए हम वर्क पीस मे किसे चल्यक्ष लेट केमेंटक्स पूछ यह निया और और मनाना है अब ड्रूर यह नहीं आ जाएं-वह, पहले और बाद में बाद वाला बनाना पहले बनाओ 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 अब दोना बनाओ तो समझ में आ जाएगा तो यह definition आपको याद रखनी यह बार बार लिखनी है अब यह मशीनिंग आपको आइडिया हो गया अब हम स्टार्ट करते हैं मशीन टूल देखो मैंना भी आपसे बोला था कि सिंगल पॉइंट कुल होता है तो यह डिपेंड करता है कि उस कटिंग पूल में कितनी कटिंग एज़ेस हैं तो यह सिंगल पॉइंट मल्टि है कि अधि कुछ हर तो इस तो उसमें कितनी कटिंगेज होती है बताओ काटने के लिए करते हैं उसकी बात ने की तो बात ही नहीं कि भाइया काटने की बात किये ना मैंने तर चाकू में हाँ चाकू की बात कर रहा है हम किया बताना है मैं यह बोलना हूं घर में चाकू होता है उसमें कितनी कटेंगे होती है कितनी कटेंगे होती है काटने के लिए कि अधिक के लिए यूज करते हैं यह वाला कटेंगे लिए यूज करते हैं उल्टा बनाया है ठीक है कि लिए उसकरेंगे तो कितनी कटेंगे होती है इसमें काटने के लिए एक होती है ना कि अधिक काटने के लिए एक होती है तो उस वह उसको बोलते हैं सिंगल पॉइंट कुटिंग तूल मतलब अगर ऐसा कटिंग टूल जिसमें वर्कपीस को कट करने के लिए metal को रुमूव करने के लिए केवल और केवल एक कटिंगेज होती है उसको हम जों बोलते हैं सिंगल पॉइंट कटिंग टूल ठीक है कुछ चाकु जो है यह तो सिंगल पॉइंट हो गया कुछ चाकु ऐसे भी होता है जिसमें ऐसे टीद बने आ रहे हैं देखो के इस में प्लास्टिक वाले नहीं मेटल के भी आते हैं वह यह प्लास्टिक इसमें कटने के लिए कितनी इसमें इसमें तो आवंगे सारे भी स्थार इसको बोलते हैं इसको क्या बोलते हैं आफ्लेजूंट कoofosed क्वाइंग तूल हैविंग मोर थैन तू कटिंग एज तू कट तू रिमूव दा एक्स्ट्रा मेटिकल फॉम दा वर्क पीस इस वाल्टी पॉइंट का मतलब होता है यहां पर एजस से कि किसी भी कटिंग टूल पे आपकी कितनी एजस अवेलेबल है मैटल को रिमूव करने के मेरिए उसके बेसिस पे अब लोगों ने कि कि है나 को कि मैस मेरेगा मुटी पॉइंट गार मुटि फॉएंट किया होता है कि एक तू पॉइंट कर दिंग डिवीज जोती है दो एक्जांपल बसुआओ इसका बताओ इसका तूपॉइंट कटिंग टूल इसका टू पॉइंट कटिंग टूल है विए इसमें दो इज रहे जोती है काटने के लिए कि हुआ कि एक अच्छी हो गई अप्की ड्रिल बिट करने के लिए जो बिट यूज करते हैं ड्रिल बिट जो होती है आपकी ठीक है थोरा सा डाइकरा में आपको बता देता हूं घरों में ड्रिल करने आते हैं लोग वो भी आपका टू-पाइंट कटिंगे जिस होती है आधर रजा इसी डरिल बिट काहिन देखिए कर एक के इसमें के आठिका तो ड्रिल बिट आपका टू-पाइंट कटिंग तो मल्टी पॉइंट ड्रिल एडल सेवाली श्मौ ट्रिण में होता सबसटेच घाए चलिए आप में मुझे नगे में मुझेस करिके बीच में फॉच्वरेंस में मुझा देखना और बताना जो लेधर यह तो पूरा उसक का सधर्राइब क्या है एक पूरा रिखला आएगा थे नहीं क्या पूरा रिखला अटकुल आएगा फुरर्य चै रिर्चिन यह विदानीट डायग्राम में एक्सप्लेंट प्रिंस्प्रक्शन एंड वर्किंग ओफ एक्सप्लेंट, प्रिंसिपल और इस का डायग्राम देखिए आप लो यह तो अप्र उसका बना डायग्राम देख रहा है क्ढई बताओ डिख रहा है अब देखो तूडी राइगराम है मतलब सिंपल बनाए गया इसमें थोड़ी सी गलतियां गलतियां यह है कि इसको थोड़ा बड़ा बनाना जिससे कि यहां तक पहुंजाए ठीक है या तो आप इसको इतना थोड़ा सा मेट्रियल इसमें से रिमूफ कर आखेना इतना इसको ज्याद सब्सक्राणा है इतना इतना हमें हलाकर देना इतर्म नीचे करल साथ रह इंधे इतना हमेंट्रियल प्रणा यह नीचे शिफ्स परना है देखो लेट मशीन का डाइगराम थोड़ा सा माइंड में आपको आना चाहिए यह हैड इस्टोक है लेफ्ट साइड में यह आपका है इस्टोक होता है यह आपका स्पिंडल होता है क्या होता यह बीच में स्पिंडल के एस्पिंडल एक्षिए और उसस्पिंडल पर आपको क्या मांट होता है चक है यह इसका रियल डाइगराम नहीं है पास्ते इंडिकरां में आपको ऐसा बनाना है में अब बताइज भीचाहूं फ्रीस को फोल्ड तो हम यहां लगा देते है यह में जूदिए कि अब आप इसको बोलता है शॉन लाइव सेंट्र डाइव सेंट्र का बोलते हैं यह मौतर वगएर अलगी होती है रख्यों ती है सुर्दि इसका पीछे रख्यों कि उससे कंड़ा थे हैं और श्कुन तरीके से इसमें बब़ प्रफिस को यहां पकाड़ लेत है इस तरीके से तेंट कर लेता है अब चखाप का फोर्जा चक होता है किसा होता है सेल्फ सेंट्रिंग मतलब आप कोई एक स्कुरू टाइट करते जाओगे तो यह पूरे जो होते हैं वह आपसके सामने आते जाएंगे एक साथ वरकपीस को मतलब सेंटर में होल्ड करने के लिए यूज करते हैं और फोर्जा चक होता है आपको सेंटर के अलावा कहीं यहार प सेंटर मतलब हमेंसा घूंता नहीं है यह कभी कभी इस्पेशल परपस में काम किया जाता है जनरल यह होल्ड करने के लिए यूज करते हैं जब आपका वरकपीस काफी बड़ा होता है अगरने के लिए सब बड़ी साफ्ट हो गया ड्रिलिंग करने के लिए यूज करते हैं यह आपका हैंडल होता है जिससे इसको घूमाते हैं और यह आपका ढ है यह हपा टेली श्टोक होता है यह लैक्स होुगएक जिसके उपर आप पूरी मशीन अपकी माउंट होती है और गवरी जो यह भीछ वाल भीज़ Лीट हृता है करता है तो आपका एपर्न होता है वह याद रखना है ओटॉमेटिक फीड पिर यूज करता है तो आपका जो एपरों होता है वह लेफ्ट साइड में ने में ओटमेटिकली मूव करता है ठीक है अच्छा यह जो पूरी होती है यह पूरा अर्रेज्मेंट जो ता यह सारे कंपोनेंट को मैं करके बोलते हैं इसको बोलते है क्या राइज में यह का क्या कंपाउंड रहें जो टूल पोश्ट होता है टूल पोस्ट क्रॉस के बया नीचे कुम्पाउंड रेस्ट जो को अपरों say यह होता है कि शुलत ईच काम सब्सक्राइड यह उपने यह और यह अपरन वाला पॉर्शन होथा रह फिर देका ससाय वायस लेफ्ट राइट में इस तरीके से ठीक है उसको पर उसको उसको क्रोस स्लाइड में करें खृट जो क्रोस फीड देने के लिए क्रोस भी मतलब सिरुन काम और के राइब की कि गोश्य को ज़ने से था तरीके से हो तो पार। करना होता होता है. तुल पोस्ट सी ह accordance पे okay कटिंग टूल लगा रहता है अिल अंग सी है अच्छा थैक शोड़ा सा कि यूपर बना लेना बाकी अच्छ खहुक्त बाकी अज कीनि काम करते हैं कि दाइगराम समझ में आप लोगों को ठीक है यह सारी चीनियस में होती है बार्की पोच नहीं होता है यह दिस इस बेसिक अवाउट दे इस अलाइगराम फॉर इपूदी डाइगराम फॉर लेज मसीन ठीक है इस तरह के डाइगराम आपको बनाना कर लेज मशीन कर आगराम आए तो ठीक है चलिए फिर आज का शेशन यहीं विनिश्टर देते हैं आग शेल गए